किये जाने की बात सामने अब जीन आपको लखने उलेकर चलते हैं जहापर अर्विन के जिवाल प्रस कॉन्फरेंस कर रहे हैं और करेश आदफ साथ में मौझूद हैं दिखाता है अपने लिए वोट नहीं अमिछ शा जीको प्रषानमंत्री बनाने के लिए उट नहींत क्या इंसरी वात योगी आदित्यनाथ जी को अगर ये लोग जीत गए तो योगी आदित्यनाथ जी को 2-3 महिने के अंदर उत्तर प्रदेश के CM पद से हटा दिया जाएगा नमबर तीन इन लोगों की पूरी तैयारी है अगर ये लोग जीत गए तो समविधान को बदल के SCST और OBC का रिजर्वेशन खतम कर दिया जाएगा और नमबर चार जो आकड़े अब देश भर से आ रहे हैं वो ये दिखा रहे हैं कि 4 जून को इंडिया गठवन्दन की सरकार बनने जा रही है और NDA को और BJP को बहुत कम सीटे मिलने जा रही है मैं अपने सबसे पहले पॉइंट पर आता हूँ जब 2014 में प्रधान मंत्री बने थे उन्होंने खुद एक रूल बनाया था कि भारती जन्ता पार्टी के अंदर और उनकी सरकारों में 75 वर्ष से उपर कोई भी व्यक्ति होगा तो उसको संगठन में और सरकार में किसी भी पद पे नहीं रखा जाएगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा और उसका सबसे पहले उस रूल के तहट आडवानी जी को और मुरली मनोहर जोशी जी को रिटायर किया गया था और उसके बाद तमाम यश्वन सिना जी थे उनको पद से इस्तीफा दिलवा के उनको हटाया गया ऐसे कई सारे लोग है तो अब अगले साल 17 सितंबर को प्रधान मंत्री मोधी जी 75 साल के होंगे और मोधी जी ने तेह कर लिया कि अमिश जी को वो अपना वारिस बनाएंगे और अमिश जी अगले साल 17 सितंबर को देश के प्रधान मंत्री बनाने का उनोंने तेह किया है मोधी जी ने इसके उपर मोधी जी पिछले 1-2 साल से लगे भी हुए है क्योंकि भारते जंता पार्टी के अंदर अमित शाह जी के सामने जो जो बाधाएं पैदा कर सकता था नेता एके करके उन सब नेताओं को साइड कर दिया गया उनका पत्ता साफ कर दिया गया शिवराज सिंग चोहान को हटा दिया गया वसंदरा राजे को हटा दिया गया डॉक्टर रमन सिंग को हटा दिया गया देवेंदर फड़नवीज को खतम कर दिया गया खट्टर साव को खतम कर दिया गया एक एक करके सब को खतम कर दिया गया अब योगी अधितिनाथ जी को इन्हों ने हटाने का पूरा मन बना लिया है और अगर इनकी सरकार बनी तो दो महिने के अंदर योगी जी को भी उत्रप्रदेश के सीम से हटा दिया जाएगा मैंने दिल्ली में तीन-चार दिन पहले ये प्रेस कॉन्फरेंस की थी और ये दोनों मुद्दे उठाये थे जैसे मैंने मुद्दे उठाये थे तो अमित शाजी ने और उनके कई नेताओं ने अपनी भावना प्रकट की कि नहीं नहीं मुद्दी जी को 75 साल में इस्तीफा नहीं देना चाहिए मुद्दी जी को 75 साल पूरा कारेकाल पूरा करेंगे उन सब की भावनाओं कि मैं कदर करता हूँ क्योंकि अपने नेता के लिए जब भी ऐसी बात होती है तो सब लोग सामने आके बात करते हैं लेकिन बड़ी बात यह है कि मोधी जी ने ऐसा नहीं का कि मैं 75 साल पर इस्तीफ़ा नहीं दूँगा मैं रिटायर नहीं होंगा उनका अपना बनायावार रूल है और मुझे पूरी उमीद है कि मोधी जी का अपना बनायावा रूल है और मोधी जी अपने रूल को फालो करेंगे नहीं तो लोग कहेंगे कि मोधी जी ने ये रूल अडवानी जी को हटाने के लिए बनाया था जब अपनी वारी आई तो नहीं तो मोधी जी इस रूल का फालो करेंगे ये पूरा यकीन है द कर लिया और उनके पक्ष में कोई बोलने के लिए तयार नहीं है योगिया अधित्यनाथ जी के तो उनका हटना अब लगबग तैय है कि योगिया अधित्यनाथ जी को उत्तर परदेश के सीम पत से हटाया जाए दूसरी चीज मैं उत्तर परदेश के सभी मतदाताओं को कहना चाहता हूं कि पिछले चार-पांच महीने से इन्होंने शोर मचा रखा चार सो पार चार सो पार चार सो क्यों कहते हैं नहीं मोदी जी कुछ बड़ा काम करना चाते हैं तो लोगों ने खोद-खोद के पूछा वे क्या बड़ा काम करना चाते हैं कुछ बताओ तो सही तो उन् इनका जो पूरा एको सिस्टम है RSS, BJP शुरू से ये लोग रिजर्वेशन के खिलाफ रहे हैं, इनकी पूरी की पूरी मानसिकता रिजर्वेशन के खिलाफ रहे हैं, तो मैं सभी लोगों को ये आगाह करना चाहता हूं कि ये बड़ा काम इनको 400 पार इसलिए चाहिए, क्यों वो ट्रेंड ये दिखाते हैं कि भारते जन्ता पार्टी को 500 से भी नीचे, मेरे हिसाब से 220 के आसपास 3-4 दिन पहले भी मैंने का था, 220 से कम सीटे इनकी आती वी नज़र आ रही हैं, आप हिसाब लगा लगा लेजिए, मैं हर्याना होके आ रहा हूं कल परसों, हर्याना में इनकी बहुत कम हो रही हैं, दिल्ली में इनकी बहुत कम हो रही हैं, पंजाब में मुझे नहीं लगता हैं कि कोई सीट आ रही है, करनाटक में इनकी काफी कम हो रही हैं, महराष्ट्र में इनकी बहुत कम हो रही हैं, बंगाल में इनकी कम हो रही हैं, यूपी में इनकी कम हो जो पूरे देश के अंदर एक नेगिटिविटी इन लोगों ने फिलाई है उसको हम लोग ठीक करेंगे मैं अंत में उत्रप्रदेश के सभी लोगों को अपील करना चाहता हूं कि इंडिया गठवंदन के यहां पे सपा और कॉंग्रेस का गठवंदन है इंडिया गठवंदन का जो जहां से कैंडिडिट है उसको भारी महत्रा में वोट देकर आप सब लोग जिताए है अब मैं निवेदन करूंगा समाजवादी पार्टी के रास्त्री अध्यक्ष मानी अखले स्यादो जी से क्लिव अफ्रबाद आदेनिया अर्विन केजिवाल जी का मैं धन्यवाद देता हूं उन्होंने बहुत महपूर बातें आपके सामने रखी हैं जो देश का महौल है और चार चरणों में भारती जंता पार्टी चारो खाने चित हो चुकी है और उनके आस्वों की नदी उफान में हैं भारती जंता पार्टी जो चार सो पार का नारा दे रहे थे अब समझ में आया है चार चरणों के बाद वो बात तो ठीक है कि आर अच्छर पर सबसे पहले हमला करेंगे लेकिन चार सो पार नारा इसलिए दे रहे हैं कि फाइफ फॉर्टी-थ्री में चार सो के बाद वो सीटें देख रहे हैं केवल 143 बन रही है तो वो स्वेंश विकार कर रहे हैं कि 143 से ज़्याद है वो सीटें जीतने वाले नहीं हैं क्योंकि 400 पार सीटें 143 ही बनती है और 140 क्रूर की जंता इस बार इन्हें 140 सीटों के लिए भी तरसा देगी ये यूपी, दिल्ली और पंजाब ये 99 सीट के खिल में ही उदल जाएंगे यहां कुछ इन्हें हासिर होने वाला नहीं है रोटी कपड़ा और मकान की तो लड़ाई हम लोग लड़ेंगे लेकि रोटी कपड़ा और मकान से पहले हमें समिधान बचाना है समिधान बचेगा तो लोगतंतर बचेगा और बाबा साथ भीमरा मिटगर जी का दिया हुआ समिधान यह हमें अधिकार, हमें नियाए दिलाता है भारती जिनता पार्टी की इस साज़िश को आम लोग समझ गए हैं और इस बार सबसे बड़ी हार भारती जन्ताफर पार्डी की होने वाली है अभी तक तो हम ये पेदे देगे भ्हमाण का सबसे बड़ा जूट बोल लेंगे अब लग ये राय हारने के बाद कि ये भ्हमाण का जूट का विद्याले खो लेंगे कि युनिवेस्टी खोलेंगे और वाइस चांसर और दीन पहले सी रिटायर हो करके वहां अपने आप निप्थ हो जाएंगे कि इसलिए देश को बचाने के लिए अद्धनी अरद्विन के जिवाज जी आए हैं हम लोगों का सहयोग मदद करने के रहा हैं मैं इनका धन्यवाद देता हूं और आप पार्टी इंडिया गडबंदन समाजवादी पार्टी हम सम मिल करके भाजिनता पार्टी को हटाने जा हैं है कि अधन कि साजा प्रस कॉंफरेंस आप सुन रहे थे जहां परार्वन के जिवाल मौझूद है